अब लालू जी आजकल दिन में सपना देख रहे हैं तो उनको सपना देखने से कौन मना कर सकता है। अब दो महीना पहले वो क्या भाषण देते थे, तेजस्वी जी क्या देते थे, चालीस में कितना सीट ये लोग जीत रहा था, लेकिन bihar की जनता ने इनको चार सीट पर लाके समेट दिया कि रुपौली की जनता अभी एक महीना पहले नकार चुकी है उनके उम्मीदवार को, उनकी पार्टी को, फिर दोबारा वैसा ही परिणाम रुपौली की जनता देगी और nda की वहां जीत होगी।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। रुपौली विधानसभा सीट पर उपचुनाव के लिए आज मतदान हो रहा है। हमारे साथ है bihar सरकार में मंत्री मंगल पांडे जी। सर, आज रुपौली विधानसभा सीट पर जो उपचुनाव होना था उसके लिए आज मतदान हो रहा है, nda के लिए क्या संभावना देख रहे हैं? पहले
नहीं, बहुत साफ तौर पे पूरे चुनाव प्रचार अभियान में देखा है कि रुपौली की जनता nda के साथ है और nda के प्रत्याशी को अच्छे मतों से रुपौली की जनता विजयी बनाएगी। और जो rjd के उम्मीदवार हैं उनको तो अभी एक महीना पहले ही रुपौली की जनता ने और पूरी पूर्णिया लोकसभा की जनता ने इतने कम वोटों पे समेट दिया कि उनको संदेश दे दिया कि अब पूर्णिया की जनता आपको स्वीकार नहीं करती और रुपौली की जनता ने भी बहुत कम वोट दिया था। तो चुनाव परिणाम स्पष्ट है कि nda के प्रत्याशी की एक बड़े अंतर के साथ जीत होगी और इसलिए जीत होगी कि नरेंद्र मोदी जी और नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में रुपौली की जनता को भरोसा है, विश्वास है। और यह जो उपचुनाव है इससे रुपौली की जनता संदेश बहुत साफ तौर पे देगी कि रुपौली और पूर्णिया में आज भी लोगों का विश्वास और भरोसा इस डबल इंजन सरकार के साथ है।
आप लोग की ओर से भी लगातार प्रचार किया गया, tejashwi yadav भी लगातार गए। उनका कहना था कि 2020 के विधानसभा चुनाव में रुपौली की जनता ने बीमा भारती को ही जिताया था, लेकिन nda में उनके साथ न्याय नहीं किया गया, इसीलिए वो इंडिया की तरफ आ गई।
तो तेजस्वी जी को ये भी बता देना चाहिए था कि पूर्णिया के लोकसभा चुनाव में बीमा भारती जी को पूर्णिया के और रुपौली विधानसभा के लोगों ने कितना वोट दिया था, ये नंबर भी बता देते जनता को और ये आग्रह कर देते कि भाई जितना वोट पिछली लोकसभा में दिए थे उसे थोड़ा बढ़ा के वोट दे देना। लेकिन तेजस्वी जी को भी मालूम है कि रुपौली की जनता अभी एक महीना पहले नकार चुकी है उनके उम्मीदवार को, उनकी पार्टी को, फिर दोबारा वैसा ही परिणाम रुपौली की जनता देगी और nda की वहां जीत होगी।
bihar में विधानसभा चुनाव के लिए भी टाइम है, लेकिन नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav का कहना है कि जिस तरह से इंडिया वर्ल्ड कप जीता है उसी तरह से अगले साल bihar विधानसभा चुनाव में भी इंडिया जीतेगा।
उनको ये समझना चाहिए कि भारत ने विश्व कप जीता है। अब उनको अंग्रेजी बोलने की आदत है तो अलग बात है, लेकिन हम लोग तो ये कहते हैं भारत ने विश्व कप जीता और विश्व कप जीतने पर भारतीय टीम को हम लोगों ने बधाई दी। तो लोकसभा चुनाव में भी भारत जीता nda जीता, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन जीता, राष्ट्र की जनता की जीत हुई और आगे भी bihar में जो चुनाव होंगे उसमें राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन ही चुनाव जीतेगा। और अभी लोकसभा के चुनाव में भी 75% सीट राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को वहाँ की जनता ने दिया है। और पूरे bihar का विश्लेषण हम करेंगे तो 243 विधानसभा क्षेत्रों में से लगभग 175 विधानसभा सीटों पर nda के प्रत्याशियों को बढ़त मिली है। और यह बहुत साफ तौर पे दर्शाता है कि आगे जब विधानसभा का चुनाव आएगा तो bihar की जनता किस तरफ बढ़ने वाली है। और bihar की जनता ने देखा है कि डबल इंजन की सरकार जब काम की है तो bihar के विकास का रफ्तार बढ़ा है, कानून का राज रहा है। और गलती से एक दो बार ये राजद के लोग सत्ता में आ गए थे, उस वक्त अचानक विकास में ब्रेक सा लग गया, कानून व्यवस्था का राज ख-, खत्म हो गया, अपराधियों का राज आ गया। इसलिए bihar की जनता अब nda के साथ ही रहने वाली है, नीतीश कुमार जी और नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ही चलने वाली है। और हम सब लोग जो nda के लोग हैं, bihar की जनता की सेवा लगभग 19 वर्षों से करते आ रहे हैं, इसी प्रकार से आगे भी करते रहेंगे। और इस बार bihar में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को 200 से अधिक सीटें आएंगी। जैसे 2010 के विधानसभा चुनाव में हम लोगों ने 200 से अधिक सीटों पर सफलता प्राप्त की थी जनता के आशीर्वाद से। फिर एक बार जनमानस जो आज bihar का है वो इसी सोच के साथ आगे बढ़ना चाहता है कि लोगों को अच्छी सड़क मिले, स्वास्थ्य सेवा और बेहतर हो, ग्रामीण क्षेत्रों का विकास हो, कृषि के अंदर किसानों की आमदनी बढ़े, नौजवानों को शिक्षा और रोजगार मिले। और वो काम nda की सरकार बहुत ईमानदारी और जवाबदेही के साथ कर रही है। इसलिए, अ, हम ही लोगों को फिर से जनता का आशीर्वाद मिलेगा। हालांकि चुनाव में भी, अ, बहुत महीने बचे हुए हैं, लेकिन हम सब लोग भी पूरी तरीके से तैयार हैं और अगले साल जब चुनाव होगा तो पूरी ताकत के साथ nda मैदान में रहेगी और राजद की वही स्थिति होगी जो अभी लोकसभा चुनाव में हुआ था। bihar की जनता एक बार फिर बुरी तरीके से इनको पराजित करेगी।
आखिर में एक सवाल है कि लालू यादव का कहना है कि केंद्र में सरकार nda के तो बन गई, लेकिन अगस्त तक ही ये सरकार चल पाएगी, उससे ज़्यादा नहीं चल पाएगी।
अब लालू जी आजकल दिन में सपना देख रहे हैं तो उनको सपना देखने से कौन मना कर सकता है। अब दो महीना पहले वो क्या भाषण देते थे, तेजस्वी जी क्या देते थे, 40 में कितना सीट ये लोग जीत रहा था, लेकिन bihar की जनता ने इनको 4 सीट पर लाके समेट दिया। नहीं तो बहुत बड़ा बड़ा दावा ये लोग कर रहे थे, बहुत बड़ी बड़ी बात कर रहे थे।
लेकिन जिस दिन चुनाव परिणाम आया तो ना पिताजी मीडिया के सामने दिखाई पड़े, ना पुत्र मीडिया के सामने दिखाई पड़े। और आप लोग कैमरा लेके उस दिन खोज रहे थे इन लोगों को, तो ये लोग घर में बंद हो गया था और उसके बाद फिर चले गए विदेश घूमने। तो ये लोग इसी तरीके से राजनीति करते हैं और विधानसभा का भी जब चुनाव परिणाम आएगा तो ये ऐसे ही बड़ी-बड़ी बातें करेंगे जैसे लोकसभा के पहले करते थे, लेकिन bihar की जनता फिर उनको वहीं पे लाके खड़ा कर देगी जैसे लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद लाई है। और मैं आज ही बता दे रहा हूं आपको कि विधानसभा चुनाव परिणाम आने के बाद फिर आप उन लोगों को कैमरा लेके खोजिएगा, फिर दिखाई नहीं पड़ेंगे। और उस वक्त अभी तो कुछ दिन के लिए विदेशी यात्रा पे गए थे, उसके बाद लंबी यात्रा पर चले जाएंगे।
चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ bihar सरकार में मंत्री मंगल पाण्डेय, दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।